नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है टारगेट सिविल सर्विसेज जय हो। दोस्तों, इससे पहले कि मैं आज के टेस्ट का प्रारंभ करूं, मैं एक बात कहना चाहता हूं कि पीसीएस 2018 प्री के लिए बहुत सारे हमने टेस्ट चलाए थे, जिसमें यूपीएससी के लिए भी हमने श्योर सीरीज चलाई थी। तो प्लेलिस्ट में काफ़ी लोग नहीं पहुंच पा रहे हैं, किसी कारणवश टेक्निकल रीजंस हो सकता है, कुछ हो। तो मैं एक वीडियो अभी बना दूंगा, उसमें बता दूंगा कि आपको हमारे प्लेलिस्ट में जाकर क्या-क्या पढ़ना है, ठीक है। इससे आपको सरलता हो जाएगी विषय तक पहुंचने में। फिलहाल ये टेस्ट सीरीज मत आप मिस करिएगा, क्योंकि बहुत ही दुर्लभ प्रश्न जो बहुत ही महत्वपूर्ण है परीक्षा में पूछे जा सकते हैं, अति संभावित प्रश्नों को मैंने इन टेस्टों में शामिल किया है, ठीक है। तो जुड़े हैं इस टेस्ट से और लाभ लें। आइए प्रारंभ करें। पहला प्रश्न है, मई 2018 में ईस्टर्न पेरिफेरल एक्सप्रेसवे का उद्घाटन हुआ। निम्न में से असत्य कथन का पहचान करना है आपको। ए, छह लेन वाला यह एक्सप्रेसवे कुंडली को पलवल से जोड़ता है। दूसरा है, इसका उद्घाटन 27 मई 2018 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा उत्तर प्रदेश के बागपत में किया गया। तीसरा, इससे दिल्ली के जाम से छुटकारा मिलेगा। चौथा है, इसकी लंबाई 235 किलोमीटर है। तो इसमें से असत्य कथन का आपको चयन करना है। देखिए, इसका उत्तर होगा डी, 235 किलोमीटर लंबाई नहीं दोस्तों, इसकी 135 किलोमीटर लंबाई है। बाकी इससे दिल्ली के जाम से छुटकारा मिलेगा, यह सत्य है। दिल्ली तक गाड़ियों को जाना नहीं पड़ेगा। इसका उद्घाटन 27 मई 2018 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा उत्तर प्रदेश के बागपत जिले में किया गया, यह भी बिल्कुल सही है। छह लेन वाला यह एक्सप्रेसवे कुंडली को पलवल से जोड़ता है, यह भी बिल्कुल सही है। तो केवल डी इसका गलत है। 135 किलोमीटर है ईस्टर्न पेरिफेरल वे का लंबाई जो है। भारत का पहला एलईडी स्ट्रीट लाइटिंग वाला जिला कौन सा है? इलाहाबाद, अहमदाबाद, पूर्वी गोदावरी या फिर माजुली द्वीप जिला? पूर्वी गोदावरी जिला है, सी इसका उत्तर है। ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स के बारे में निम्न में से कौन सा असत्य है? ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स, यह सूचकांक W I P O world intellectual property organisation द्वारा जारी किया जाता है। बी, इसे इंसीड तथा कार्नेल विश्वविद्यालय द्वारा जारी किया जाता है। सी, 2018 के सूची में स्विट्जरलैंड पहले स्थान पर है। डी, इसी सूची में भारत को 80वां स्थान प्राप्त हुआ है। तो असत्य कथन का आपको पहचान करनी है।
देखिए दोस्तों, ए बी बिल्कुल सही है। इसको इंसीड कार्नेल कार्नेल विश्वविद्यालय और बीपो, ये तीनों का जारी कर आ, किया हुआ, ये तीनों के संगठन से जारी किया जाता है ये इनोवेशन, ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स। 2018 की सूची में स्विट्जरलैंड पहले स्थान पे है, 2017 में भी पहले स्थान पे था। इस सूची में भारत को 57 स्थान पे प्राप्त हुआ है, सत्तावनवां स्थान प्राप्त हुआ है, जबकि 2017 में भारत को 60वां स्थान प्राप्त हुआ था। तो डी गलत है। चौथा प्रश्न है, 17 से 18 जनवरी 2018 को अंतर्राष्ट्रीय सौर ऊर्जा फोरम का आयोजन कहाँ हुआ? नई दिल्ली, शारजाह, अबू धाबी या पेरिस? नई दिल्ली में हुआ। ठीक है। आधार अधिनियम के तहत आधार की बायोमेट्रिक जानकारी का इस्तेमाल किसमें नहीं किया जा सकता है? ए सरकारी योजना, बी ई हस्ताक्षर, सी आपराधिक जांच या फिर डी ई के वाई सी। आधार अधिनियम के तहत आधार की बायोमेट्रिक जानकारी का इस्तेमाल किसमें नहीं किया जा सकता है? सी इसका उत्तर है, आपराधिक जांच में नहीं किया जा सकता है। ठीक है। रत्नागिरी रिफाइनरी प्रोजेक्ट संबंधी निम्न कथनों पर विचार करें। रत्नागिरी रिफाइनरी रिफाइनरी प्रोजेक्ट काफी चर्चा में रहा है। इसके संबंध में रत्नागिरी रिफाइनरी प्रोजेक्ट हेतु सऊदी अरामको और भारत के मध्य 44 बिलियन डॉलर का समझौता हुआ है। यह बी एस सिक्स दक्षता ईंधन मानक पर खरा उतरने वाला उत्पादों का उत्पादन करेगी। यह महाराष्ट्र में स्थित है। चौथा, यह भारत के परिशोधन या रिफाइनिंग क्षेत्र में सर्वाधिक एकल विदेशी निवेश है। केवल एक दो सही है, केवल दो चार सही है, केवल दो तीन सही है या फिर चारों सही है। तो दोस्तों चारों ही सही है, ठीक है ना, ये चारों स्टेटमेंट सही है। बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है ये। सांगली जो हाल ही में चर्चित रहा, उसके विषय में कौन सा सत्य या कौन से सत्य हैं? यह महाराष्ट्र का एक जिला है। बी, यह हल्दी के एक विशेष किस्म के लिए प्रसिद्ध है। सी, हाल ही में इसे जीआई टैग दिया गया है। ए बी सी तीनों सही हैं, केवल सी सही है, केवल बी और सी सही है, केवल ए और सी सही है। सांगली महाराष्ट्र का एक जिला है, यह हल्दी के एक विशेष किस्म के लिए प्रसिद्ध है, हाल ही में इसे जीआई टैग दिया गया है।
तीनों ही सही है, ठीक है। यह महाराष्ट्र का एक जिला है, यहाँ पर एक हल्दी उगाई जाती है जो सांगली हल्दी के रूप में प्रसिद्ध है। बहुत दिनों से मांग हो रही थी किसानों की वहाँ की कि यहाँ हमको इस हल्दी को जीआई टैग प्रदान किया जाए, तो अब जीआई टैग प्रदान कर दिया गया है, ठीक है। अब कोई और संस्था या देश इस नाम से हल्दी नहीं बेच पाएगी, ठीक है। इससे किसानों की आर्थिक सुरक्षा सुनिश्चित होगी। हाल ही में किस देश ने, किस देश में पोलियो के प्रकोप चलते तेरह महीनों के लिए स्वास्थ्य आपातकाल की घोषणा की गई है? Zimbabwe, Papua New Guinea, Syria या फिर नाइजर? पपुआ न्यू गिनी दोस्तों, ठीक है, इसने हाल ही के वर्षों में अपने आप को पोलियो मुक्त घोषित कर दिया था, लेकिन यहाँ पर अचानक पोलियो से लोग ग्रसित होने लगे, जिसके कारण तेरह महीनों के लिए स्वास्थ्य आपातकाल की घोषणा कर दी गई पपुआ न्यू गिनी में। रेल सूचना प्रणाली केंद्र ने कैशलेस टिकट के लिए कौन सा मोबाइल ऐप विकसित किया है? रेल सूचना प्रणाली केंद्र ने कैशलेस टिकट के लिए कौन सा मोबाइल ऐप विकसित किया है? Cashless at the rate rail, B Atsan mobile, C digit rail या फिर डी रेल मोबाइल। बी इसका उत्तर है अटसन मोबाइल, ठीक है। निम्न कथनों पर विचार करें। समग्र जल प्रबंधन रिपोर्ट पर्यावरण एवं वन मंत्रालय द्वारा जारी हुआ। दूसरा है, इस रिपोर्ट गुजरात में गुजरात को वर्ष 2016-17 के लिए प्रथम श्रेणी में रखा गया है। तो केवल एक सही है, केवल दो सही है, एक व दो दोनों सही है, या फिर न तो एक सही है न तो दो सही है। देखिए, समग्र जल प्रबंधन रिपोर्ट याद रखिएगा नीति आयोग ने द्वारा जारी किया है, ठीक है, नीति आयोग द्वारा जारी हुआ है, किसी मंत्रालय द्वारा जारी नहीं हुआ है। इस रिपोर्ट में गुजरात को वर्ष 2016-17 के लिए प्रथम श्रेणी में रखा गया, यह बिल्कुल सही है। तो केवल दो सही हैं, एक गलत है। किस शहर ने वर्ष 2018 हेतु हथियारों के सार्वजनिक प्रदर्शन पर प्रतिबंध लगा दिया? अर्थात वर्ष 2018 के लिए सार्वजनिक प्रदर्शन पर हथियारों के प्रतिबंध लगाया। कौन सा ऐसा शहर है? कोलकाता, मुंबई, पुणे या फिर दानापुर? ए इसका उत्तर है कोलकाता पुलिस ने 2018 वर्ष 2018 हेतु हथियारों के सार्वजनिक प्रदर्शन पर प्रतिबंध लगा दिया है। किस शहर ने उच्चतर शिक्षा में लड़कियों की उच्चतम जीईआर या नामांकन अनुपात दर्ज की है? मुंबई, दिल्ली, गाजियाबाद या फिर चंडीगढ़? उच्चतर शिक्षा में लड़कियों की उच्चतम जीईआर या नामांकन अनुपात किसने दर्ज किया है? चंडीगढ़ ने। डी इसका उत्तर है। ई सिगरेट पर प्रतिबंध लगाने वाला राज्य? बिहार, झारखंड, महाराष्ट्र या उत्तराखंड?
बिहार ने ई सिगरेट पर प्रतिबंध लगाया। विश्व आर्थिक मंच की अड़तालीसवीं बैठक हाल ही में संपन्न हुई, जिसको दावेस, दावोस सम्मेलन के नाम से भी जाना जाता है। इस संदर्भ में निम्न में से कौन सा असत्य है? असत्य कथन की पहचान करनी है। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम या विश्व आर्थिक मंच की स्थापना उन्नीस सौ इकहत्तर में हुई। बी है अठारह वर्षों बाद भारतीय प्रधानमंत्री ने इसमें भाग लिया। इससे पूर्व अंतिम बार अर्थात उन्नीस सौ सत्तानवे में इंद्र कुमार गुजराल ने भाग लिया था इसमें। चौथा है पहले डब्ल्यू ई एफ का नाम या विश्व इसका वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का नाम पहले यूरोपियन मैनेजमेंट फोरम था। तो इनमें से कौन सा असत्य है ये आपको बताना है। तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ इकहत्तर में हुई, ये बिल्कुल सही है। जिनेवा में इसका हेडक्वार्टर है, स्विट्जरलैंड में। अठारह वर्षों बाद भारतीय प्रधानमंत्री ने इसमें भाग लिया, नरेंद्र मोदी ने भाग लिया इसमें। अठारह वर्षों बाद किसी भारतीय प्रधानमंत्री ने भाग लिया, बिल्कुल सही है। सी है इससे पूर्व अंतिम बार उन्नीस सौ सत्तानवे में इंद्र कुमार गुजराल ने नहीं दोस्तों, बल्कि एच डी देवगौड़ा ने इसमें भाग लिया था, इसका सी गलत है। और डी है पहले डब्ल्यू एफ का नाम यूरोपियन मैनेजमेंट फोरम था, बिल्कुल सही है। तो सी उत्तर होगा इसका। सूर्य मंदिर कोणार्क अंकित है किस पे? दस रुपए के नोट पे, पचास रुपए के नोट पर, दो सौ रुपए के नोट पर या फिर पांच सौ रुपए के नोट पर। देखिए ए इसका उत्तर है दस रुपए के नोट पर। दोस्तों नोटों से संबंधित एक वीडियो हमने प्लेलिस्ट में बनाया हुआ है, ठीक है। प्लेलिस्ट में सेगमेंट का नाम है रोचक तथ्य क्या आप जानते हैं, उसमें नोट के बारे में हमने वीडियो बनाया हुआ है, उसको आप अवश्य देखें किस नोट पर क्या है, या फिर आपके पास नोट हो तो वैसे भी देख सकते हैं, ठीक है। अगर उपलब्ध न हो एक साथ ये सभी नए नोट तो आप वो वीडियो देख लीजिए, उसमें सभी नोटों के बारे में क्या क्या किस्में हैं वो हमने बताया है। ये लेखक है, रचनाएं हैं, इनको आपको सुमेलित करना है, देख लीजिए पहले, फिर ये ऑप्शंस हैं आपके, जूम करके देख लीजिए तो जल्दी होगी। हम आगे बढ़ते हैं तेजी से। भारवी ने किरातार्जुनियम, हर्ष ने नागानंद, कालिदास की मालविकाग्निमित्र और राजशेखर की कर्पूर मंजरी है, ठीक है। तो क्या होगा? दो तीन चार एक, बी इसका उत्तर होगा। मुगल काल के किस बंदरगाह को बाबुल मक्का या बा, बाबुल का द्वार, मक्का का द्वार कहा जाता था? किसको? मछलीपत्तनम को, सूरत को, कालीकट को या फिर अयोध्या को? बाबुल मक्का या मक्का का द्वार कहा जाता था मुगल काल के किस बंदरगाह को?
बी इसका उत्तर है सूरत को जो है बाबुल मक्का कहा जाता था। अधोलिखित में से सही सुमेलित नहीं है। ये पुस्तकें हैं और इधर जिन्होंने पुस्तक लिखी है उनका नाम है। आपको बताया, बताना है सही सुमेलित नहीं है। देखिए ए तो सही सुमेलित है, राम मनोहर लोहिया की बुक का नाम the wheel of history है। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की बुक इंडिया डिवाइडेड है, बिल्कुल सही है। अब्दुल कलाम आजाद की बुक इंडिया विंस फ्रीडम है, यह भी बिल्कुल सही है। सच्चिदानंद सिन्हा की बुक कैप्टिव लेडी नहीं है, ठीक, कैप्टिव कैप्टिव लेडी जो है ये सच्चिदानंद सिन्हा की बुक नहीं है, बल्कि इसको याद रखिएगा कि माइकल मधुसूदन दत्त की पुस्तक है, प्रसिद्ध पुस्तक बहुत है कैप्टिव लेडी, ठीक है, सच्चिदानंद सिन्हा की बुक नहीं है। आगे बढ़ते हैं, सुपरस्टार प्रजाति है किसकी? गुलाब की, अंगूर की, चने की या फिर सरसों की? सुपरस्टार प्रजाति है गुलाब की प्रजाति है दोस्तों, ठीक है। कृषि लागत एवं मूल्य आयोग की स्थापना हुई 1965, 1960, 1959, 1956। 1965 में इसकी स्थापना हुई। नमक सत्याग्रह के समय जब गांधी जी कैद कर लिए गए उस समय किसने आंदोलन के नेता के रूप में उनका स्थान लिया? जवाहरलाल नेहरू, सरदार पटेल, अबुल कलाम आजाद या फिर अब्बास तैयब जी? अब्बास तैयब जी ने, डी इसका उत्तर है। गांधी जी को किसने सावधान किया था कि वे मुस्लिम धार्मिक नेताओं और उनके अनुयायियों के कट्टरता को प्रोत्साहित न करें? A Aga Khan, B Sardar Patel, Ajmal Khan C या फिर डी गोखले। सी अजमल खां ने जो है चेताया था, सावधान किया था गांधी जी को। कौन सही सुमेलित नहीं है? फसल दिया है और पुष्पक्रम दिया है, तो कौन आपको बताना है कौन सा सही सुमेलित नहीं है। गन्ना का एरो, गेहूं का स्पाइक, टिटिकेल का अम्ब्रेल, धान का पैनिकल, इसमें से सही सुमेलित नहीं है कौन सा? गन्ना का एरो बिल्कुल सही है, गेहूं का स्पाइक सही है, टिटिकेल का भी स्पाइक होता है, अम्ब्रेल नहीं होता है, धान का पैनिकल होता है। इसको याद करिएगा, ठीक, प्रश्न पूछे जा सकते हैं ये सब। किसने बाबर को सरे पुल के युद्ध में पराजित किया था? अब्दुल्ला खां उज़्बेक, शैबानी खां, उबैदुल्ला खां या फिर जानी बेग? शैबानी खां ने, बी इसका उत्तर है, शैबानी खां ने सरे पुल के युद्ध में बाबर को पराजित किया था। किसी प्रजाति को विलुप्त माना जाता है जब वह अपने प्राकृतिक आवास में न देखी गई हो। कितने वर्ष से? पंद्रह वर्ष से, बीस वर्ष से, दस वर्ष से या फिर पचास वर्ष से?
पचास वर्ष है दोस्तों, ठीक है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। अब नेक्स्ट जो हमारा टेस्ट होगा उसमें कम से कम मैं पचास प्रश्न रखूंगा। थोड़ा व्यस्तता है आज, इसलिए नहीं बना पा रहा हूं। आज शाम को या कल सुबह से टेक्स्ट जो है ज़्यादा मैं क्वेश्चन करवाने का प्रयास करूंगा, क्योंकि बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चंस हैं। ये सब मिस हो जाएंगे तो फिर परीक्षा में यदि पूछे गए तो आपको लगेगा कि कि ज़्यादा हो जाता टेस्ट में प्रश्न तो ज़्यादा सही रहता है। इसलिए मैं पचास कम से कम रखूंगा टेस्ट में प्रश्न, ठीक है। और मुझे उम्मीद है आपको लाभ पहुंच रहा होगा। और मैं अलग से कोई वीडियो नहीं बनाऊंगा, इसीलिए पर्यावरण, कृषि का, साइंस का, वो सब कुछ इसी टेस्ट में सम्मिलित हो जाएगा दोस्तों। समय की कमी है, अलग-अलग वीडियोस बनाना उससे अच्छा है टेस्ट में सबको सम्मिलित कर लिया जाए। इससे क्या होगा कि आप एक ही जगह जो है सारी चीज़ों का लाभ ले सकेंगे, इतिहास का, भूगोल का, अन्य जितने भी सेगमेंट है, करंट अफेयर्स के ज़्यादातर क्वेश्चंस रहेंगे। तो उम्मीद है दोस्तों आपको मदद मिल रही होगी। बहुत बहुत धन्यवाद।